बड़ी खबर ये मिल रही है जहां अब पानी पानी हो चुकी है दिल्ली। जहां कल तक कहानी ये थी कि पानी की लड़ाई लड़ी जा रही थी जमीन से लगाए सुप्रीम कोर्ट तक, लेकिन जब पानी आया तो अब इस पानी की कहानी बदल गई है। पानी की कहानी अब ये है कि इस पानी से हम कैसे बचें। इतना पानी है कि घरों पर है, सड़क पर है, और इससे कैसे बचा जाए। तो कुल मिलाकर के 24 घंटे का वक्त कह सकते हैं आप कि दिल्ली में पानी को लेकर के पूरी पिक्चर चेंज हो चुकी है। ये टैंकर के पीछे भागते लोग आपको दिखाई दे रहे होंगे। कल तक हमने भी आपको खबर दिखाई कि टैंकर ही टैंकर, लोग कितने परेशान थे कि एक टैंकर के लिए लंबी लंबी लाइन और टैंकर को घेर करके लोग कोशिश करते थे कि पहले पानी हमें मिल जाए। और दूसरी तरफ अब ये देखिए क्या हाल हो गया है। इतना पानी है कि घुटने भर पानी के बीच में सड़क पर चलने को मजबूर हैं। कहीं कार डूब गई है, कहीं घरों में पानी है। अब 24 घंटे के भीतर इतना पानी कि दिल्ली वाले परेशान हैं इसी पानी की वजह से। कुल मिलाकर के बैलेंस नहीं है, कहीं सूखा हो जा रहा है तो कहीं जरूरत से ज्यादा पानी, और ऐसे में पानी को लेकर के ये बदलती तस्वीर, लोगों की परेशानी इन दोनों ही पिक्चर्स में कॉमन है। अगर आप सोचें तो पानी ना रहे तो क्या कंडीशन होगी कि टैंकर टैंकर के लिए लोग कितनी मुश्किलों से धूप में खड़े रहे, लाइन में लगे रहे, लड़ते रहे, 40-50 डिग्री में जूझते रहे। तो दूसरी तरफ इतना पानी है कि घर से बाहर कैसे निकले। दिल्ली में वसंत विहार की हम बात कर लेते हैं। बारिश के चलते बड़ा हादसा हो गया है, जहां पर जो अंडर कंस्ट्रक्शन इमारत थी वो गड्ढे में गिरी, दो मजदूर वहां पर लापता बताए जा रहे हैं। एनडीआरएफ और दमकल विभाग की जो टीम है मौके पर पहुंची और उन्हें ढूंढने की कोशिश की जा रही है। देखिए जरा, ये टीम इस गड्ढे में मजदूरों को ढूंढ रही है। यहां पर काम चल रहा था, मजदूर साइट के पास अस्थायी झोपड़ी में रह रहे थे, लेकिन जिस तरीके से बारिश के बाद इस गड्ढे में इतना पानी आ गया, अब इन्हें ढूंढा जा रहा है। ये देखिए, साथ में आप सुन सकते हैं कि पानी को निकालने की भी कोशिश की जा रही है, लेकिन यहाँ कंस्ट्रक्शन साइट पर टेम्पररी जिस तरीके के शेड्स लगा करके हम आप देखते हैं मजदूर रहते हैं, लेकिन रातों रात की बारिश के बाद पूरी तस्वीर बदल गई। बड़ी बात यह है कि दो मजदूरों का अता पता नहीं है, उन्हें ढूंढा जा रहा है इस बड़े से गड्ढे में। और इसके साथ ही देखिए कहाँ पेड़ गिरा है, इससे रास्ता खोलने की जद्दोजहद। कुल मिलाकर के वसंत विहार का ये कंस्ट्रक्शन साइट है और इसकी कंडीशन ऐसी है कि अब यहाँ दो मजदूरों को ढूंढने की कोशिश की जा रही है। बारिश की वजह से इस बड़े से गड्ढे में पानी भर गया है और जो शेड लगा करके टिन का रहा करते थे यहाँ पर मजदूर, अब उन्हें ढूंढा जा रहा है।
ABP news आपको रखे आगे।